क्या कन्वर्जन चल बल धन्से हो रहा है क्या इसके लिए राष्ट्रियस तर पर कानून बनना चाहिए अगर सभी मत पंथ समान हैं तो संघ कन्वर्जन का विरोध क्यों करता है एक गुलाबराव महराश हो गये उनको भी यही आ Crispy प्रश्ण पूछा गया था उन्होंने जो उत्तर दिया वही मैं आपको देता हूँ अगर सभी मतपंथ समान है तो कन्वर्जन का विरोध क्यों ऐसा पूछा गया तो उन्होंने कहा अगर सभी मतपंथ समान है तो कन्वर्जन की आवश्चक्ता क्यों क्यों आप इधर से उधर ले जाने का प्रयास कर रहे हो सभी मतबंत समान है ना तो जो जिसमें है उसमें वो पुरुनता प्राप्त करेगा तपस्य करेगा तो आप उसको फिर भी इधर ला रहे हो तो आपका उद्देश्च उसको अध्यात में सिखाना नहीं है भगवान मार्केट में बेचा नहीं जाता भगवान जबरदस्ती स्विकार नहीं किया जाता लेकिन छलब अलग दल से होता है तो होना ही नहीं चाहिए क्योंकि उसका उद्देश्च मनुष्य की आध्यात्मिक उन्नती नहीं है दूसरे कुछ उद्देश्च छपे है आप डाटा निकाली है सत्य डाटा संग वालों ने न लिखा हुआ डाटा संग के विरोधी विचार रखने वालों ने भी इसके बारे में जो लिखा है वो देख लीजिए तो आपको पता चलेगा कि इसका विरोध क्यों करना चाहिए संग वाले क्यों करें सब पूरे समाज ने ऐसे कनवर्जन का विरोत करना चाहिए ये मेरा मामला है मैं किसकी पूजा करूँ मेरे मन में आता है एक नारायन वामन टिलक थे चित्पावन ब्रामन थे अच्छा परिवार था उनके मन में आ गया कि येशु का रास्ता ठीक है और उन्होंने अपने आपको इसाई बना वो पास्टर बने उनके पत्नी ने अपना धर्म नहीं छोड़ा वो बने रहे और संगवालो सहित सब लोग महाराटर में उनको बड़े आदर की दुरुष्टी से देखते उन्होंने कर्वनेशन किया इसकी बात कोई नहीं करता उन्होंने देशभत्ती की उत्तम उत्तम कविताय हमको दी और एक सात्विक जीवन का आदर्श अपनी जीवन में समाज में रखा क्योंकि वो छलबल से कनवर्ट नहीं हुए थे उनके मन में परिवर्टन आया इसको तो मांडेता है इंदों में लेकिन ऐसा नहीं होता है चर्च में आने के लिए इतने रुपे देंगे ऐसा जब होता है उसका विरोध करना ही चाहिए अध्यात्म ये बेचनी की चीज नहीं है